जब से राहुल जी नेता बने हैं, इसकी राधनेती में एक बहुत आमुल चुर परिवर्तन आया है, पहले सच्चे मुद्दों को तोड़ मरोड कर लोगों के सामने रखा जाता था, इतना तो पोलिडिकल पार्टिया करती थी, मगर कभी भी जूठी बात को मुद्दा नहीं बनाया जाता, राहुल गांदी जी ने एक नई परंपरा करी, शुरू करी है, कि जूठी बात को ही मुद्दा बनाया जाता, और इसका एक सबसे अच्छा उदारण, अगनेवीरी योद्ना है, मैं आज अगनेवीरी योद्ना के बारे में थोड़ा डीटेल बात इसलिए करना चाहता हूं, कि देश बर में भ्रंती फिलाई जा रही है, कि चार साल के बाद 75 प्रतिसत अगनेवीरों को कोई भविस्य ही नहीं है, इनका जीवन बरबाद हो जाएगा, दर असल योद्ना है कि सो बच्चे अगनेवीरी बनते हैं तो उसमें से 25 प्रतिसत तो सिधा सेना में पर्मेनेट पोस्टिंग हो जाएगा, अब जो 75 प्रतिसत बचे बचे हैं, युवा बचे हैं, इनके लिए भाजपा सासी सभी राज्य सरकारों ने अपनी पुलीस फोर्स में 10 प्रतिसत से 20 प्रतिसत रिजर्विशन किया हैं, और केंद्रा सरकार के पेरा मिलिटरी फोर्स जितने भी हैं, उसमें भी 10 प्रतिसत रिजर्विशन किया हैं, उनको रिजर्व सीटों के उपरान सीलेक्शन में भी कई सारी रियायते दी हैं, जैसे उमर की रियायत दी है, कि इनकी एज ग्रूप में रिलेक्शेशन दिया है, उसके बाद एग्जैमनेशन में कुछ एडवन्टेजी दिये हैं, फीजिकल भी नहीं करने हैं, अब यह सारी रियायतों के बाद सायद ही कोई अगनी वीर ऐसा बचेगा, जो स्टेट की प ही बात है, पर इसके अलावे भी धेर सारे सिक्यूरिटी प्राइवेट सिक्यूरिटी एजन्सी और कंपनियों ने भी अगनी वीर के लिए प्राइवेटी ताई की है, अब एक युवा चार साल सरकारी खर्चेश से ट्रेनिंग करेगा, ट्रेन हो जाएगा, चार साल उसको भारी तनखवा भी मिलेगी, और चार साल के बाद पैंसन नुमा ग्रेजूटी वाली पुरे जीवन की नौकरी भी मिलेगी, इसमें किसका नुकसान होने वाला है, राहूल गांदी जी अपने पार्टी के फाइदे के लिए सरासर जूट लोगों के बीच में फैला रहे हैं और जनता को गुमरा करें, मेरे आप सभी से निवेदने हैं, हिमाचल जैसे छोटे पदेश के अंदर इस तरह की जूठी बाते फेलाते हैं, आप लोग ये मेरी बात को युवाओं के लिए पूर्व सेना के हमारे जवानों के परिवारों के बीच में ये बात को जरूर पह सबको ग्रेज्जूटी में, सारे सरकारी फाइबे बिनने हैं, तो राहूल जी का जो जूट बोलने की आदत है, बार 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 जूट को बोलते जाना, अगने विर इसका बेश ट्रेक जम करें